Hey guys, this is Monika Singh and welcome to our channel. So जैसा कि आपको पता है कि हम CCS की लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको प्रोवाइड कराते हैं, साथ ही lesson plans complete कर रहे हैं हम फर्स्ट ईयर के। सो SST का lesson plan 8 आज हम करने वाले हैं, तो हम देख लेते हैं फटाफट से कि क्या है। तो लेसन नंबर है हमारा 8, डेट मेंशन कर दी आपने, क्लास सेक्शन मेंशन, मेंशन करेंगे, सब्जेक्ट, स्कूल और सब सब्जेक्ट, ठीक है। और याद रखिए पीडीएफ आपको Telegram पर मिल जाता है, तो उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि जब पीडीएफ वहाँ प्रोवाइड कराया जाए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, तो यहाँ समझ लीजिए, मैं क्योंकि थोड़ा थोड़ा सा कुछ बेसिक सी चीज़ें होती हैं तो वो आपको वीडियो में पता चल जाती हैं, और आप आराम से जब lesson plan बनाएंगे तो उसके लिए आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो फिर हमारा टॉपिक आता है जिसे हिंदी में प्रकरण कहते हैं। आज का हमारा टॉपिक है पृथ्वी का वायुमंडल। ओके, आगे हमारा जनरल ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, जिसे सामान्य उद्देश्य हम हिंदी में कहते हैं। ये हमारे क्या होते हैं, सब्जेक्ट पर बेस्ड होते हैं। हमारा सब्जेक्ट क्योंकि लॉन्ग टर्म होता है, पूरी साल हम एक सब्जेक्ट को पढ़ते हैं, तो ये सामान्य उद्देश्य उसी पर आधारित होते हैं, उसी के अनुसार निर्धारित किए जाते हैं। ठीक है, तो जितना भी आपका lesson plan है सबके लिए, जो एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट का lesson plan है उसके लिए आपका सामान्य उद्देश्य आप सेम रख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आगे हमारा आता है स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव, विशिष्ट उद्देश्य। तो विशिष्ट उद्देश्य क्या होता है, जो आपका टॉपिक पर बेस्ड होता है, शॉर्ट टर्म ये ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। आपका टॉपिक चेंज, विशिष्ट उद्देश्य चेंज हो जाता है। तो विशिष्ट उद्देश्य हमने लिख दिया। फिर टीचिंग एड आता है हमारा, तो टीचिंग एड को मेंशन कर देते हैं हम। आगे हमारी कुछ प्रीवियस नॉलेज, प्रीवियस नॉलेज हम मान के चलते हैं कि बच्चे को बेसिक नॉलेज तो हर टॉपिक के बारे में होती है, जिससे कि हम उसी के अनुसार तो हम कनेक्ट कर पाएंगे उसे टॉपिक से, क्योंकि हमें प्रस्तावना प्रश्न करने होते हैं। सो ये हमारा प्रीवियस नॉलेज हो जाती है। अब प्रस्तावना प्रश्न क्या होते हैं, lesson plan शुरू करने पर सबसे पहले हमारे प्रस्तावना प्रश्न ही आते हैं। क्या होते हैं हमारे प्रस्तावना प्रश्न, जो पूर्व ज्ञान पर हमारे आधारित होते हैं। हम मानकर चल रहे हैं कि बच्चे को कुछ ना कुछ बेसिक नॉलेज होगी पहले से, उसके आधार पर हम क्या कर रहे हैं, प्रश्न करने लग जाते हैं। और प्रश्न हम यहाँ मैक्सिमम 5 कर सकते हैं। हम ऐसा, हम ऐसे क्वेश्चंस करेंगे जो हमारे टॉपिक पर कनेक्ट कर सके बच्चे को। तो लास्ट हम ऐसा क्वेश्चन ले आते हैं, लास्ट जो भी करेंगे आप फोर्थ नंबर का या फिफ्थ नंबर का, कि, अ, लास्ट में ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि आप उस टॉपिक को शुरू करना के लिए उसको, अ, जोड़ सकते हैं, है ना। जैसे कि यहाँ पृथ्वी के वायुमंडल के बारे में हम, हम पढ़ाने वाले हैं, तो पृथ्वी के वायुमंडल का लास्ट हमने क्वेश्चन कर लिया कि पृथ्वी के वायुमंडल से आप क्या समझते हैं। पृथ्वी के वायुमंडल पर लाने से पहले हमने कुछ और बेसिक से क्वेश्चन कर लिए कि ग्रह के बारे में पूछ लिया, पृथ्वी घूमती है या कैसे घूमती है उसके बारे में पूछ लिया, फिर पृथ्वी पर क्या क्या है, फिर पृथ्वी के वायुमंडल से हमने जोड़ दिया। इसके अलावा आप ना और भी प्रश्न कर सकते हैं, जैसे कि, अ, हमारे आसपास जैसे कि, अ, हम सांस कैसे लेते हैं, ठीक है? तो सांस में हम कौन सी गैस लेते हैं, अब फिर हम उसको कनेक्ट कर सकते हैं कि आगे फिर हम किस, कौन सी सांस सांस छोड़ने में कौन सी गैस बाहर निकालते हैं। फिर आगे हम क्या कर लेते हैं, हम पूछ लेते हैं कि हमारे आसपास ऐसी और कितनी गैसेस होती हैं, तो बच्चा आंसर नहीं कर पाएगा। या हम फिर कनेक्ट करने के लिए प्रश्न कर लेते हैं कि आ, जो हमारे आसपास ये गैसों का जो घेरा होता है उसे क्या कहते हैं, तो वायुमंडल की बात हम करना चाह रहे हैं, तो ऐसे भी आप प्रश्न यहाँ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ बच्चे आंसर कर देते हैं, प्रश्नोत्तर विधि से हमने उससे पूछा था। अब लास्ट हमने क्या मान के चला कि बच्चों को इसका आंसर नहीं आता है, तो हम उस उद्देश्य कथन में एक्सप्लेन करते हुए बता देते हैं कि आज हम ये पढ़ाने वाले हैं। मान लो हमने लास्ट क्वेश्चन किया था, आप चेंज कर सकते हो, जो मैंने क्वेश्चन बोले हैं वो भी आप लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, एकदम ठीक है। तो हमने जैसे मान लो लास्ट क्वेश्चन हम कर रहे हैं कि हमारे आसपास जो ये गैसों का आवरण है या घेरा है, इसको हम क्या कहते हैं, तो बच्चा आंसर नहीं करेगा इसका, तो आप क्या कर देंगे, उद्देश्य कथन कैसे बनाएंगे कि हमारे आसपास जो गैसों का आवरण है या फिर हमारे आसपास या पृथ्वी हमारी जो गैसों के द्वारा घिरी रहती है, इसी को हम पृथ्वी का वायुमंडल कहते हैं। और छात्रों आज हम पृथ्वी के वायुमंडल के विषय में विस्तृत अध्ययन करेंगे, ठीक है। इस तरीके से आपका उद्देश्य कथन तैयार हो जाता है। ऐसे आप और भी टॉपिक बनाते हैं तो इस प्रकार से आप उसे तैयार कर सकते हैं। आगे हमारा ये शुरू किया हमने तो और हमने विकासात्मक हमने यहाँ किए, बच्चे ने आंसर किया, प्रश्नोत्तर विधि से हमने पूछे थे प्रश्न। यहाँ शिक्षक कथन में हमने उनको एक्सप्लेन कर दिया पृथ्वी के वायुमंडल के बारे में। आगे हमने एक्सप्लेन करते हुए हमारा टॉपिक यहाँ पूरा हुआ और हमने बोधात्मक प्रश्न किए। बोधात्मक प्रश्न एक प्रकार के मूल्यांकन प्रश्न होते हैं जो कि हम इसलिए करते हैं, जो हमने टॉपिक पढ़ाया उसी में से हम प्रश्न करेंगे, ये जानने के लिए बच्चे को समझ में आया या नहीं। समझ में आ गया तो वो आंसर कर देगा, यहाँ आंसर कर दिया, प्रश्नोत्तर विधि हो गई। आगे क्या हुआ, हमने और एक इसको आगे बढ़ाते हुए समझाया बच्चों को वायुमंडल की यहाँ परतों के बारे में हम समझा रहे हैं कौन कौन सी क्या होती है, तो पिक्चर के अकॉर्डिंग यहाँ पे शो कर सकते हैं, ठीक है। गैसों के बारे में बता दिया कि पृथ्वी पर कितनी मतलब वायुमंडल में कितनी गैस कितने परसेंट होती है, ये समझा दिया। बच्चे ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं, व्याख्यान विधि हो जाती है। इसके बाद में आगे जब आता है तो बोधात्मक प्रश्न किए आपने, फिर से जो आपने एक्सप्लेन किया उससे रिलेट करके बच्चे को अवेयर करने के लिए कि उनको समझ में आ गया या नहीं। इसके बाद में आपने विकासात्मक प्रश्न किया आगे टॉपिक से जोड़ने के लिए, यहाँ आंसर कुछ किया बच्चों ने, प्रश्नोत्तर विधि हो गई। इसके बाद में क्या हो गया, ये वायुमंडल, वायुमंडल नेक्स्ट आपने टॉपिक लिया, आपने एक्सप्लेन कर दिया, छात्र ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं, व्याख्यान आपकी विधि हो जाती है। इसके बाद में आगे जब हम चलते हैं तो बोधात्मक प्रश्न किया हमने, क्यों? क्योंकि हमने जो एक्सप्लेनेशन दी है उससे रिलेटेड ये प्रश्न कर लिया कि बच्चों को समझ में आ गया होगा ये मानकर, तो बच्चे यहाँ कुछ आंसर कर देते हैं, उन्होंने ध्यान से सुना होगा तो ठीक है। प्रश्नोत्तर यहाँ विधि हो जाती है।
इसके बाद श्यामपट लेखन है, आपने मान लिया बच्चे कार्य उतार लेते हैं, मूल्यांकन प्रश्न आपने कुछ कर लिए, गृह कार्य यहाँ आप आगे देते हैं। गृह कार्य जब देते हैं तो आप यहाँ क्या कर रहे हैं, मेंशन कर देते हैं श्यामपट लेखन।
श्यामपट लेखन में इसमें अंदर क्या लिखा हुआ है वो देख लेते हैं। तो आगे श्यामपट लेखन को जब हम ओपन करते हैं तो वहाँ पे ये प्रश्न आपके लिखे हुए हैं। आप चाहें तो इसको ओपन करके भी पेस्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने आपको बताया था ना कि साइंस और मैथ्स के जो मेरे लेसन प्लान्स हैं उसमें कुछ उसी तरीके से मैंने पिक्चर सेट की हैं और ब्लैक बोर्ड वर्क ऐड किया है, तो वो आप देख सकते हैं, ठीक। तो वहाँ से आपको जो और भी आइडिया है वो मिल जाएगा। तो ये आपके प्रश्न हो गए गृह कार्य के। इसके अलावा पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching.